नमस्कार, मैं मंगल सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel my computer classes में। चलिए आज क्लास शुरू करते हैं। आज क्लास में अपन MS Word के बारे में सीखने वाले हैं। MS Word में पिछली क्लासेस में अपन ने home tab, insert tab, page layout tab और रेफरेंस टैब टैब और मेल टैब के बारे में अपन पढ़ चुके हैं। आज की क्लास में अपन रिव्यू टैब के बारे में पढ़ेंगे। रिव्यू टैब में पहला जो बॉक्स आ रहा है वो Proofing Box है और Proofing Box के बारे में अपन सारा पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्लास में अपन ने कमेंट्स, ट्रैकिंग, चेंजेस इनके बारे में अपन पढ़ेंगे। आज की क्लास में अपन Proofing Box के बारे में पढ़ते हैं। इनमें से एक एक Function पढ़ के देखते हैं। पहले जो Function आ रहा है वो है Spelling & Grammar वाला, तो ये वाला अपन यूज करके देखते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर सेंटेंस लिखे हैं, नाम से चल रहा है इसका Spelling & Grammar. अपन यहाँ स्पेलिंग या ग्रामर मिस्टेक करेंगे तो यहाँ पर रेड लाइन और ग्रीन लाइन जरूर आएगी। तो स्पेलिंग मिस्टेक के कारण रेड लाइन आती है। जैसे कि अपन स्पेलिंग मिस्टेक कर रखी है यहाँ पे तो रेड लाइन आ गई। इस वजह से ग्रामर मिस्टेक कर देंगे अपन तो ग्रीन लाइन जरूर आएगी। जैसे कि यहाँ पर ग्रामर मिस्टेक कर रखी है तो ग्रीन लाइन आ गई, ही के साथ में ही जाता है। यहाँ पर अपन आर लिख रखा है तो ग्रीन लाइन आ गई। लेकिन नाम लिखा अपन ने राहुल तो ये बिल्कुल सही लिखा तो भी यहाँ पर रेड लाइन आई। इसका कारण ये है कि MS Word की डिक्शनरी होती है, उसमें किसी भी व्यक्ति का नाम और किसी भी स्थान का नाम आता है तो उसमें रेड लाइन जरूर आती है, क्योंकि ये MS Word की डिक्शनरी में वर्ड ऐड नहीं होते हैं, इसलिए इनमें रेड लाइन आएगी आएगी। बाकी ये जो बाकी रेड लाइन जो आ रही है, जैसे इसको हटानी हो अपन को यहाँ पे बिल्कुल सही लिख रखा तो भी रेड लाइन हटानी हटानी हो तो हटा सकते हैं। और इनको अपन चेंजेस करने हो तो चेंजेस कर सकते हैं। यहाँ पर अपन क्लिक करेंगे Spelling & Grammar पे तो एक बॉक्स ओपन हो जाएगा जिसका नाम है Spelling & Grammar नाम से। ये बॉक्स ओपन हो गया। इसके बाद में आपको जो चेंजेस करने हैं, जैसे कि यहाँ पे आर में यहाँ पर ग्रीन लाइन आ रही है, यहाँ पे आर लिखा अपन ने यहाँ पे, तो यहाँ पर सजेशन में आ गया ऑप्शन, यहाँ सजेशन अपन ले सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आर नहीं आता है हिज आता है तो सजेशन पे लिखा हुआ रहा है हिज, तो अपन यहाँ पे चेंज पे क्लिक कर देंगे और जैसे अपन चेंज पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे चेंज हो जाएगा। यहाँ पे आर, यहाँ पे हिज हो गया आर की जगह पे। फिर यहाँ पे राहुल वाले नाम पे आ गया, यहाँ पे तो राहुल के नाम पे आया तो यहाँ पर रेड लाइन आ रही है। अब इसमें कोई चेंजेस अपन को करने नहीं, अगर आपको चेंजेस करना हो इनमें से तो आप ले सकते हो, और अपन को चेंजेस नहीं करना है तो यहाँ पर अपन इसको करेंगे इग्नोर। केवल एक बार इग्नोर करेंगे अपन, अगर इग्नोर ऑल कर देंगे तो ऊपर जो रेड लाइन है वो भी हट जाएगी। इग्नोर केवल इग्नोर वंस करेंगे अपन तो यहाँ पे केवल वही राहुल नाम से जो रेड लाइन आ रही है वही हटेगी यहाँ पे। फिर यहाँ पे अपन यहाँ पे गुड की स्पेलिंग मिस्टेक कर रखी है तो यहाँ पे सजेशन दे रखा है, यहाँ से आप सजेशन ले सकते हो और गुड की स्पेलिंग सही कर सकते हो। यहाँ से फर्स्ट में आ रहा है, इस पर अपन क्लिक कर देंगे और चेंज कर देंगे अपन तो चेंज हो जाएगी। अब अपन देख सकते हैं कि रेड लाइन और ग्रीन लाइन हट गई यहाँ से। तो रेड लाइन और ग्रीन लाइन आपके आ जाए यहाँ से, तो हटाने के लिए यहाँ ऑप्शन है Spelling & Grammar, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक बॉक्स आ जाएगा और वहाँ से आप हटा सकते हो। ये जो बॉक्स आ गया यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ से आप रेड लाइन ग्रीन लाइन हटा सकते हो। और यदि आपको ये बॉक्स डायरेक्ट लाना हो तो भी शॉर्टकट की है इसकी एफ सेवन। जैसे आप होम टैब में काम कर रहे हो और यहीं से आपको रेड लाइन हटानी है तो डायरेक्ट आप एफ सेवन प्रेस करोगे तो ये बॉक्स ओपन हो जाएगा और यहाँ से आप हटा सकते हो। और यहाँ पे इग्नोर पर क्लिक करोगे आप, या तो आप माउस से क्लिक कर सकते हो या इंटर दबाओगे तो भी इंटर इग्नोर काम यहाँ पे आप माउस का काम कर देगा यहाँ पे। जैसे इंटर दबाओगे तो यहाँ हो जाएगा माउस का काम। तो यहाँ से हटा सकते हो, एफ सेवन दबा के भी आप हटा सकते हो। शॉर्टकट की है यहाँ पे Spelling & Grammar की, बहुत सी बार एग्जाम में पूछा जाता है ये, तो आप याद रख सकते हो कि Spelling & Grammar मिस्टेक हटानी हो तो उसके लिए शॉर्टकट की है एफ सेवन। फिर नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है वो है Research और Thesaurus, जो दो ऑप्शन आ रहे हैं दोनों ने सेम ही है लगभग, तो अपन इनको पहले हटा देते हैं और एक नया पैराग्राफ इंसर्ट कर देता हूँ मैं, उसमें मैं आपको ये दोनों प्रयोग करके बताता हूँ। नया पैराग्राफ यहाँ पे इंसर्ट करना हो आपको प्रैक्टिस के लिए तो आप इंसर्ट कर सकते हो फॉर्मूले की सहायता से, equal R N D rand, और आप कोष्टक बनाओगे यहाँ पे, ओपन कोष्टक और क्लोजिंग कोष्टक, और इंटर प्रेस कर दोगे तो यहाँ पर रेंडम पैराग्राफ आ जाएगा यहाँ पे। जैसे कि यहाँ पर रेंडम पैराग्राफ हो गया, इसकी साइज बहुत बड़ी हो रही है तो साइज अपन क्या कर देंगे, छोटी कर देंगे यहाँ से। जैसे कि मैंने यहाँ पर साइज छोटी कर दी, ये यहाँ पे देख सकते हो कि पूरे पेज में आ रहा है एक पैराग्राफ, यहाँ पे मैंने इंसर्ट कर दिया। आप पैराग्राफ इस प्रकार से इंसर्ट कर सकते हो। अब अपन इन दोनों ऑप्शन का यूज करके देखते हैं इस पैराग्राफ के अंदर ही, Research और Thesaurus का ऑप्शन। तो अपन दोनों सेम ही ऑप्शन है, अपन इस पर क्लिक करेंगे तो भी ये ऑप्शन चलेगा और इस पर क्लिक करेंगे तो यही ऑप्शन चलेगा, दोनों सेम ही है यहाँ पे। तो अपन जैसे अपन इस पर क्लिक करेंगे Thesaurus वाले ऑप्शन पे, और इसकी शॉर्टकट की भी है शिफ्ट एफ सेवन, इसकी केवल एफ सेवन थी और इसकी जो शॉर्टकट की वो है शिफ्ट के साथ में एफ सेवन। तो अपन इस पर क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन चल जाएगा और फिर यहाँ से अपन इसको यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे अपन को कुछ भी अपन चेंजेस करने हो तो यहाँ से अपन देख सकते हैं इनके नाम आ जाएंगे यहाँ पे। यहाँ पे जैसे इंसर्ट कर देंगे तो यहाँ पे एड पे क्लिक करके आप ऑप्शन ले सकते हो। यहाँ पे इंसर्ट के जो भी नाम है, इंसर्ट के अलावा एक तो अपन इंसर्ट बोलते हैं इसको, सेलेक्ट इंसर्ट था तो इंसर्ट के बारे में सब आ जाएगा यहाँ पे। तो इंसर्ट से रिलेटेड जितने भी वर्ड हैं वो सारे यहाँ पर शो करेंगे, जैसे इंसर्ट, एडिशन, अपींड, ये सारे अटैच, इंक्लूड, ये सारे इंसर्ट रिलेटेड वर्ड है तो यहाँ पर शो करेंगे। ठीक इस प्रकार से अपन दूसरे देख लेते हैं, जैसे गैलरी लिखा रहा है तो गैलरी वाला ऑप्शन देख, देख के गैलरी वर्ड है इसको अपन देख लेते हैं। थीजस या Research दोनों किसी भी आप क्लिक कर सकते हो। और फिर यहाँ पे अब यहाँ पे जैसे अपन Research करेंगे यहाँ पे गैलरी का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आपको जो एरो आ रहा है यहाँ पे सर्च, ये सर्च वाला एरो है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सर्च कर लेगा ये। तो गैलरी यहाँ पे सर्च कर लिया, फिर यहाँ पे अपन क्लिक कर देंगे और जैसे क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन खुल जाएंगे। जैसे गैलरी को अलग अलग नाम से और भी जानते हैं अपन, बालकनी बोल सकते हैं, वेरेंडा बोल सकते हैं, पोर्च बोल सकते हैं। और ये वर्ड आपको अगर यहाँ पे इंसर्ट कराना हो, जैसे ये गैलरी वर्ड आपको नहीं चाहिए और ये बालकनी वर्ड चाहिए तो आप यहाँ इंसर्ट कर सकते हो इसको। ये एरो क्लिक करेंगे तो ऑप्शन आ रहा है इंसर्ट, तो यहाँ से आप इंसर्ट कर सकते हो।
फिर यहाँ पर अगर आपको कॉपी करना हो इसको बालकनी वर्ड को तो कॉपी भी कर सकते हो और इंसर्ट कराना हो तो इंसर्ट भी करा सकते हो। जहाँ भी आपको इंसर्ट कराना हो वहाँ पे इंसर्ट करा सकते हो। तो यहाँ पे जो वर्ड लिखोगे आप और उससे रिलेटेड कोई वर्ड आपको चाहिए यहाँ पे, तो आप यहाँ पे सर्च करके या Research के ऑप्शन के यूज़ करके आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। और आपको ये ऑप्शन बंद करना है तो क्लोज का निशान आ रहा है यहाँ पे, यहाँ से क्लोज कर देंगे। फिर Translate का ऑप्शन आ रहा है, बहुत ही यूजफुल ऑप्शन है। जैसे कि अपन गूगल करके अपन Translate कर सकते हैं, लेकिन वो उसके लिए अपन को नेट की नेट चाहिए आपको, और अगर बिना नेट के आपको Translate करना हो तो यहाँ पे MS Word में ऑप्शन है Translate का, आप यहाँ से Translate कर सकते हो, इसमें नेट की जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसे कि अपन कोई भी वर्ड Translate कर सकते देख सकते हैं, ये बालकनी वर्ड है, इसी को अपन Translate कर लेते हैं। मैंने सेलेक्ट कर लिया इसको और Translate पर क्लिक कर देंगे अपन। Translate पर क्लिक करने के बाद में यहाँ से आप जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे नाम लिखा गया हिंदी में इसका बालकनी। Translate किया अपन ने, यहाँ पर अपन लैंग्वेज सेलेक्ट कर रखी है इंग्लिश, और इंग्लिश से क्या कर रखा है अपने हिंदी कर रखा है। यहाँ पे लैंग्वेज का ऑप्शन है, यहाँ से आप जैसे लैंग्वेज चेंज करना चाहो यहाँ से चेंज कर सकते हो। तो यहाँ से अपन ने लैंग्वेज चेंज कर रखी है और आपको चेंज करनी हो तो आप चेंज कर सकते हो यहाँ से लैंग्वेज। अपने इंग्लिश टू हिंदी कर रखा है तो यहाँ पर नाम आ जाएगा यहाँ पे जो भी अपन चेंज किया। और आपको ये वर्ड अगर इंसर्ट कराना हो यहाँ पे बालकनी के यहाँ पे हिंदी वर्ड इंसर्ट कराना हो तो आप इंसर्ट करा सकते हो। इंसर्ट पर क्लिक किया अपन ने, ये यहाँ पे इंसर्ट हो जाएगा। तो आपको कोई भी वर्ड ट्रांसफर कर, Translate करने हो तो Translate कर सकते हो, Translate का ऑप्शन। और यदि अपन को फॉर्मेटिंग ये वर्ड लिखा हुआ इसको Translate करना हो तो यहाँ से अपन Translate कर सकते हैं। Translate पर क्लिक किया अपन ने और यहाँ से Translate होना स्टार्ट हो जाएगा। ये यहाँ पे जैसे यहाँ पे फॉर्मेटिंग का यहाँ पर Translate ऑप्शन आ रहा है स्वरूपण, तो आप ये इस प्रकार से कोई भी वर्ड आपको Translate करने हो तो यहाँ से पूरा सेंटेंस भी Translate करना हो तो भी आप कर सकते हो, ये Translate वाला ऑप्शन। और यदि आपको Translate की लैंग्वेज वगैरह चेंज करनी हो तो यहाँ से भी आप सेट कर सकते हो, अरबिक, इंग्लिश, फ्रेंच, जो भी आपको करनी हो यहाँ से आप टिक मार्क कर सकते हो। पहले से अगर टर्न ऑफ हुआ है तो आप टर्न ऑफ रख सकते हो इसको। और यदि आपको यहाँ सेट लैंग्वेज पे चेंज करके आपको यहाँ से करनी हो आपको लैंग्वेज ट्रांसलेशन की, तो यहाँ से चेंज कर सकते हो आप इंग्लिश। जैसे अभी जो इसकी डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज आ रही है वो इंग्लिश ही है तो अपन इंग्लिश ही रखेंगे, और बाकी आपको कोई दूसरी लैंग्वेज करनी तो आप यहाँ से कर सकते हो। दोनों इतने इंपॉर्टेंट Function नहीं है क्योंकि अपन Translate के यहीं से अपन लैंग्वेज चेंज करते हैं तो यहाँ से अपन कर सकते हैं। लेकिन जो ये Word Count वाला जो ऑप्शन है ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल ऑप्शन है। जैसे कि अपन यहाँ पर पूरा पेज टाइप कर रखा है, अब इस पूरे पेज में अपने कोई बोले कितने आपने पेज पैराग्राफ टाइप कर रखे हैं, कितने पेज में टाइप कर रखा है, कितने वर्ड है, कितनी बार स्पेस लगाया है, सब आपको अगर आपको पता चले तो वो है एक ऑप्शन है वो Word Count. आपको एक ही काउंट नहीं करना पड़ेगा यहाँ पे, ये Word Count पर क्लिक करोगे यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। जैसे कि पेज, कितने पेज टाइप कर रखे हैं आपने, तो एक पेज टाइप कर रखा है, एक पेज पे टाइप कर रखा अपन ने, और वर्ड एक सौ पचासी, टोटल एक सौ पचासी वर्ड है इसमें एक पेज में। करेक्टर कितने हैं, अक्षर कितने हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे आठ सौ पचानवे यहाँ पे अक्षर है, एक हज़ार सतहत्तर यहाँ पे करेक्टर विथ स्पेस, स्पेस के साथ में यहाँ पे करेक्टर है, पैराग्राफ तीन है और लाइन उन्नीस है। तो ये जो पूरी डिटेल आ जाएगी पेज में जितने भी अपन ने टाइप कर रखे हैं वर्ड या पैराग्राफ, तो यहाँ पे सारा यहाँ पे डिटेल आ जाएगी। तो इसके बारे में आपको डिटेल लेनी हो तो ये Word Count वाला ऑप्शन बहुत ज़्यादा यूजफुल है, यहाँ से आप देख सकते हो और यहाँ से इनको यूज़ कर सकते हो कि आपको कितने पेज टाइप कर रखे हैं, कितने वर्ड टाइप कर रखे हैं, कितने आपने करेक्टर टाइप कर रखे हैं, और विथ स्पेस कितने कर रखे हैं आपने। तो यहाँ पर पूरी इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर Word Count वाले ऑप्शन में। आज की क्लास में अपन ने Proofing Box के बारे में पढ़ा। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय।